हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। और मैं वीडियो बहुत लंबा समय हो गया मैं वीडियो नहीं बना पाई, उसका रीज़न कुछ और था और उसका रीज़न क्या था वो कभी मैं और बताऊंगी आप सबको। तो फ्रेंड्स, मैं बहुत लंबा समय होने के बाद आज वीडियो बना रही हूँ। प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए क्योंकि मैं चार महीने से वीडियो नहीं बना पाई हूँ और बीच में मैंने थोड़ा सा कोशिश भी किया था बट नहीं बना पाई। तो फ्रेंड्स प्लीज़ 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 मुझे सपोर्ट कीजिए। और आज का जो टॉपिक है वो Mehandi पे है कि हम नेचुरल Mehandi घर पे कैसे लगाएं। और I am so sorry, इतने दिनों तक मैंने वीडियो नहीं बनाया। कुछ कमेंट भी आते थे कि दी आप ठीक तो हो, तो जी हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आपके सामने हूँ और अच्छे अच्छे वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगी। जो रेडीमेड हम Mehandi लाते हैं उसे लगाने के बाद हमारे हाथों पे ऐसे पपड़े जैसे जम जाती है। दो दिन तो आपके हैंड पे कलर अच्छा आएगा, उसके बाद में पपड़ी जैसी जम जाएगी। तो इस बार जो ये नेचुरल Mehandi मैं बताऊंगी, इसमें आपको क्या मिक्स करके लगाना है, उससे आपके हैंड पे जब आप Mehandi लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा कलर आएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें वीडियो को। प्लीज़ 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 सपोर्ट कीजिए ताकि मैं भी जितना पीछे रह सकी हूँ जल्दी से आगे बढ़ जाऊँ। और फिर ये ठंडा पानी लेना है आपको, उसके अंदर आपको कॉफ़ी का पानी जो है वो इस तरह से बना लेना है। उसके अंदर आपको एक चम्मच शुगर ऐड करनी है। उसके बाद आपको शुगर लेनी है, जो भी इसमें एक चम्मच मैं चीनी मिक्स कर रही हूँ। जितनी आपको Mehandi लगानी है उस हिसाब से आप चीनी मिक्स कर सकते हैं। तो मैं इसमें चीनी ले रही हूँ एक चम्मच और इसमें मैंने कॉफ़ी मिक्स की है एक चम्मच। तो इस तरह से मैं पानी को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो आप इसे हिलाते जाइए। तो फ्रेंड्स ये मेरी जो शुगर है वो मिक्स हो चुकी है इस पानी में। उसके बाद आपको तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको एक कटोरी और चम्मच लेनी है। उसके बाद मैं ये Mehandi ले रही हूँ जो मैंने मार्केट से ली है और ये बहुत अच्छी Mehandi है। जो आप कोई भी Mehandi आप लगाना चाहें वो मार्केट से आप पैकेट भी ला सकती हैं। तो इस तरह से आप तो फ्रेंड जितना हो सके वो आप खुला पैकेट ला सकती हैं या फिर पैक वाला ला सकती हैं, आप जो भी आप ला सकें वो Mehandi, लेकिन उसमें कलर आना चाहिए। ये Mehandi बहुत अच्छी है, मैं मार्केट से लेके आई थी और ये खुली Mehandi है। तो हो सके तो आप देख लीजिए लगा के, थोड़ा सा ला के उसके बाद आप इतनी Mehandi आप जितनी लगाना चाहें मंगा सकती हैं। तो मैं इतनी ले रही हूँ Mehandi, दो चम्मच। तो फ्रेंड्स ये जो Mehandi है इसमें एक चीज़ और मिक्स करनी है, उससे आपकी जो Mehandi का कलर है वो बहुत ही प्यारा आएगा, बहुत सुंदर आएगा। तो आपको क्या करना है, इस तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं Good vibes का ये Oil है, नीलगिरी का Oil है। तो फ्रेंड्स ये Good vibes का Oil है और ये नीलगिरी का Oil है, बहुत काम करता है। अगर Mehandi भी अगर आपको कलर अच्छा लाना है तो इस Oil को आप मंगा लीजिए। इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी।
ये मैंने ऑनलाइन
और इसे देखिए मैं आपको कितना लेना है वो बता रही हूँ।
तो इसके अंदर आप पंद्रह बीस तो ड्रॉप्स डाल दीजिए, डाल लीजिए इसके अंदर। तो मैंने इसमें डाल दिया है। तो फ्रेंड्स अब धीरे धीरे आपको इस पानी को इसमें मिक्स करना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। आपको इस तरह से मिक्स करना है इसको। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको फॉइल पेपर लेना है। अगर आपके पास फॉइल पेपर ना हो तो आप पॉलीथीन भी ले सकते हैं। तो उसके बाद आपको Mehandi जो है उसे अच्छे से पैक कर देना है इस तरह से। अब इसे आपको तीन से या फिर दो घंटे या तीन से चार घंटे तक आप इसे इस तरह से रख दीजिए।
तो फ्रेंड्स इसे मैंने तीन से चार घंटे तक रख दिया था और ये तीन से चार घंटे हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं Mehandi को बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो चुकी है। और इसे अब लगाने के लिए आपको जहाँ भी आपको लगाना हो, कोण में भर के लगाना हो या फिर नाखून हथेली कहीं पे भी लगाना हो, इसे अच्छे से आप लगा लें। तो मैं आपको थोड़ा सा लगा के दिखाती हूँ। तो इसे लगा के आपको कम से कम पाँच सात घंटे तक तो रखना ही पड़ेगा, क्योंकि नेचुरल Mehandi है तो कलर आने में थोड़ा टाइम लेता है। तो इसे मैंने नाइट में लगाया था और आप देख सकते हैं ये Mehandi मेरी सूख गई है और कितना प्यारा कलर आया है। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मुझे लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के।